अपने यहां एक शांदार डॉक्टर है सर डॉक्टर शरशाफ ठककर उन्होंने अपनी खुद की कहानी बताईए जो मैं आपके शामने पेश कर रहा हूँ आज से 20 साल पहले उनकी एक नया नया उन्होंने होस्पिटल खुला और देखे साब डॉक्टर साब बड़े गुले तो इतने दिल वाले बात सो रही है पर नया नया होस्पिटल गुला था उसी समय क्या हुआ एक रिक्षा वाला एक मुस्लिम दंपति को लेके आया वो लेड उनके ऑस्पिटल के बार अब वो उनके जो डॉक्टर से न उन्होंने बोला कि सरीट को अंदर लेना पड़ेगा था नहीं तो ये तो उन्होंने कुछ पूचा न किया नया नया ऑस्पिटल खचा लग रहा है तुरंट उसको अंदर लिया बहुत सारा खून चड़ा उस सम जिन्दा रहेगे मस ठीक हो गए और जब जाने की बारी आई 20,000 रिप्या का उस जमाने में बील बढ़ा तो उनको पूचा गए बेक कितना है उसने बोला मेरे पास तो फंद्रस हो अब डॉक्टर बोले यार नया नया तो आस्पिटल खुला ये बढ़ुआ ये डेबीट किदर से आ रहा है अब अपने अंदर भर्वान को शिकायत कर रहे कि यार अभी मैं नहीं करता तो भी मारा जाता और कर लिया तो भी मन में तो आता ही है ने पैसा जाता है तो अब हुआ ये वो जब जाने लगा ना तो डॉक्ट शाब ने देखा कि वो पंद्रस रिप्या दिया और पूले तू जाएगा कैसे पूले पैदल जाओंगा तो डॉक्ट शाब ने 20 रुप्या निकाला और दिया के तू रिक्षा में चाहां और 1480 रुप्या इनके बास और डॉक्ट साब बैटे बैटे सोच रहे हैं भगवान ये क्या ओपनिंगे इतने में क्या हुआ रिशप्स इसका फोन आया कि आपका कोई पूराना दोस्त मिलने आया रमेश पटेल वो बोलता है कि आपके क्लिनिक के पास उसकी दुगांतिया बोले हाँ याद आया उसको को भेज अंदर वो अंदर आया तो दीका सो नहीं का सब पहना हुआ है बोले रमेश तेरे आलचाल तो जोड़ार होगे बोले पहले एक दुकान ती अभी चार सोरूम होगे अभी मैं आपने याँ बीम डबलू में आया बोले क्या बात है जोड़ार है बोले ठका ठक है कोई घरती तकलिफ वाला हो न अपने को कुछ करना है फ्यूचर में बताना बोले फ्यूचर में नहीं तु प्रजेंटेंस में आजा है अभी तकलिफ है अभी ये ग्राज गया है तो बोले कितना है बोला के 20,000 का मेंटर था चम्दोस असी देखे गया है उस समय काड़ बा च्क है जुक थे समय को उक्ते है फिके उसने निकाला फिर्ष और फिर्ष को पूरा का पूरा उल्टा कर दिया अचा कर दो हुझे जा रहा एंसे मेरे बैकले में पेटरोल साब बहुरान हाजा वजी पे आप जब भी अच्छा काम करते हैं ना उपर वाला देखता है और जब भी ख़राप काम करते हो ना तो भी उपर वाला देखता है तो साब लोगों के हेल्प करते रहें बहुत और आप सुनके तर्शुष चुरेंगे वो बंदा अगला 17 साल हो गया बाद में वापीज आपी डॉक्स साथ को दिखाई भी नहीं दिया तो साब उपर वाला है ना अशे काम करते रहिए वो ही आपके साथ चलेंगे और डॉक्टर शरष चाप को सेल्यूटे साथ तैंक यू साथ